किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे तीस दिनों के अंदर या तीस दिनों के बाद आपको कौन-कौन से ज़रूरी काम करना चाहिए। जैसा कि दोस्तों आप हमारे वीडियो में देख पा रहे हो, ये जो आप लहसुन की फसल देख पा रहे हो, यह लहसुन की फसल ऊटी फर्स्ट लहसुन की खेती हमने की है। इसको हमने मजदूरों की सहायता से लहसुन की चौपाई की है। जो हमारा लहसुन देख पा रहे हो, यह लहसुन हमारा 25 से 30 दिन की अवस्था में हो गया है। दोस्तों इसको हमने पहले से जब इसकी बुआई की थी उसके पहले हमने बीज को एक महीने तक घर पे रख दिया था, जिसके कारण हम इसमें जब हमने इसका जर्मिनेशन किया था तो यह जर्मिनेशन तुरंत ही अपने खेत में हो गया था, यानी कि पाँच से सात दिनों के अंतर्गत पूरा जर्मिनेशन हो गया था। हमने इसमें ड्रिप इरिगेशन तो नहीं किया है, लेकिन हमने इसमें फुहारा स्प्रिंकल किया है। तो फुहारे की सहायता से हम इसकी सिंचाई करते हैं। पहली सिंचाई हमने सूखे खेत में फुहारे से की थी, उसके तीन दिन तक हमने लगातार फुहारे से इसकी सिंचाई की थी। उसके बाद में हमने इसमें फुहारे बंद कर दिए थे, पाँच से सात दिन का गैप दिया था। उसके बाद में हमने मोटर में क्यारियों में पानी लगाकर इस लहसुन की सिंचाई की थी। उसके बाद में हमने वापस सात से आठ दिन तक इसमें कुछ नहीं किया। उसके बाद में हमने इसमें जो सरसों है, सरसों की हमने इसमें निराई गुड़ाई करवा ली थी, क्योंकि पिछले साल हमने इस खेत में सरसों की बुआई की थी, जिसके कुछ दाने ज़मीन के अंदर रह गए थे, क्योंकि इस बार लहसुन की फसल में काफ़ी ज़्यादा उग गए थे। तो हमने सरसों के लिए हमने मजदूर बुलाकर उखाड़ लिए, ना कि हमने सरसों की ख़त्म करने के लिए कोई हर्बिसाइड दवा का प्रयोग किया है। अगर आप सरसों की फसल में हर्बिसाइड दवा का प्रयोग करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है। इसमें जो पत्तियां हैं ऊपर से झुलस जाती है, पीलापन आ जाता है, तो पौधे की ग्रोथ कुछ समय के लिए रुक जाती है। तो हमने मजदूरों की सहायता से सरसों को निकाल लिया है। तो उसके अलावा हमारे लहसुन की फसल में किसी भी प्रकार का खरपतवार नहीं है। अगर आप किसी भी फसल में खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करना चाहते हैं तो आप सूखे खेत में पेंडामेथालिन नामक दवाई का प्रयोग कर लेवे, जिससे कि तीस दिनों तक बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। उसके बाद फसल की अवस्था पर अगर आप हर्बिसाइड दवा का प्रयोग करते हैं तो उससे फसल पर विपरीत प्रभाव देखने को मिलता है। तो इस समय पर हमने तीसरे पानी के पहले इसमें हमने यूरिया खाद का प्रयोग किया था। यूरिया खाद के प्रयोग के बाद आप हमारे लहसुन को देख सकते हैं। लहसुन में बहुत ही ज़्यादा हरापन दिखाई दे रहा है और पौधे की ग्रोथ भी अच्छी दिखाई दे रही है। पौधे में पाँच से सात पत्तियाँ का हमारा लहसुन हो गया है और बहुत ही अच्छी लहसुन की क्वालिटी और लहसुन का पौधा अच्छी ग्रोथ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो आपको तीस दिनों के अंतर्गत लहसुन में यूरिया खाद और यूरिया खाद के साथ आप सागरिका अगर या ह्यूमिक एसिड देना चाहते हैं तो आप तीस दिन के पहले आपको पहला खाद पूरा कर लेना चाहिए। उसके साथ आपको तीस दिनों के अंतर्गत लहसुन की फ़सल पर कोई भी स्प्रे करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो तीस दिनों के अंतर्गत कुछ ये ज़रूरी काम जो हमने किए हैं, वह काम हमने बता दिए हैं। अब आगे हम क्या क्या करते हैं, वह काम भी बताते रहेंगे। अभी हमारी लहसुन की फ़सल में किसी भी प्रकार के रोग का अटैक देखने को नहीं मिल रहे हैं, बहुत ही अच्छी फ़सल है। तो आप भी लहसुन की खेती कितनी की है, किस प्रकार से लहसुन की खेती करते हैं, हमें कमेंट करके अवश्य बताइए। धन्यवाद।